हम सब रेफ्रिजरेटर्स यूज करते हैं, लेकिन हम सब की रिक्वायरमेंट्स बिल्कुल अलग होती हैं। मैं आज एक बहुत ही यूनिक Bosch के 3 Door Refrigerator को ट्रू व्यू करने वाला हूं और मेरा मानना है कि ये बहुत यूनिक इसलिए है क्योंकि ये ट्रू सेंस में convertible refrigerator है। मैं बात कर रहा हूं Bosch के 332 लीटर Max Flex refrigerator की और मेरा नाम है Vineet Malhotra और आपने ऐसा रिव्यू आज तक पूरे यूट्यूब पे नहीं देखा होगा। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये एक ट्रू व्यू है। ट्रू व्यू यानी एक ट्रू रिव्यू। इस Refrigerator को मैंने खुद खरीदा है, Bosch ब्रांड ने मुझे नहीं भेजा इसे रिव्यू करने के लिए और ना ही मैंने किसी ब्रांड से पैसे लिए हैं इस वीडियो को बनाने के लिए। ये बात आपको जाननी इसलिए जरूरी है ताकि आप इस Refrigerator को खरीदने या ना खरीदने का फैसला इस वीडियो को देखने के बाद अपने आप लें विदाउट एनी प्रेशर। मैं इस Refrigerator को खरीदने के बाद इसे लगातार यूज कर रहा हूं और अब मैं आपको इस वीडियो के अंदर अपना यूजर एक्सपीरियंस शेयर करके बताऊंगा। फिर आप देखिएगा कि आपको ये Refrigerator कैसा लगता है। पहले इसकी लुक्स के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ये Refrigerator बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश डिजाइन के साथ आता है विद 3 Doors, जिसमें सबसे ऊपर वाला कंपार्टमेंट ऑब्वियसली एक Freezer का है, नीचे वाला बड़ा कंपार्टमेंट Fridge का है और बीच वाले कंपार्टमेंट को कहा जाता है Max Flex. अब आप कहेंगे Max Flex क्या है? चलिए आपको एक जादू दिखाता हूं। ये है मेरा इस Refrigerator का Freezer और ये है इसी Refrigerator का मेरा Fridge. अब आप कहेंगे ये क्या है? चलिए आपको Fridge भर के एक बार और दिखाता हूं कि ये है मेरा इस Refrigerator का Freezer और ये है इसी Refrigerator का मेरा Fridge. और यही इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। इस Refrigerator के अंदर आपको जो सेंटर कंपार्टमेंट मिलता है जिसे Max Flex कहा जाता है, इसे आप किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं। आप इसे एज अ Freezer यूज कर सकते हैं या फिर आप इसे एज अ Fridge यूज कर सकते हैं। ये फ्लेक्सिबिलिटी आपके हाथ में दी गई है, इसलिए इसे फ्लेक्स कहा गया है। जनरली हम convertible refrigerators के अंदर एक ऑप्शन को बहुत ही ज्यादा एडवर्टाइज्ड होते हुए देखते हैं कि आप अपने Freezer को पूरी तरीके से बंद करके Fridge में कन्वर्ट कर लेंगे। ये मैंने अपने पिछले Refrigerator के कंपैरिजन वीडियो के अंदर भी बताया था कि आप मुझे एक साल का दिन वो बताइए जिसमें आप अपने Freezer को पूरे तरीके से कंप्लीटली शट ऑफ करके उसे Fridge बनाना चाहते हो। क्या कोई भी गर्मियों में या फिर सर्दियों में एक भी दिन ऐसा होता है? ऐसा दिन कोई नहीं होता। इसीलिए आपको Freezer की बिल्कुल जरूरत ना हो, ऐसा किसी भी Refrigerator में ऑप्शन होने पे भी आप उसे यूज नहीं कर पाएंगे। बट आपको ऐसे कई दिन मिलते हैं जिसमें आप Freezer की space थोड़ी ज्यादा चाहते हैं और कई दिन ऐसे होते हैं जहां पे आप Fridge की space थोड़ी सी ज्यादा चाहते हैं। And that is where this flex refrigerator comes into picture, क्योंकि ये मिडिल कंपार्टमेंट जो कि 66 लीटर्स का है, आप इसे यूज कर सकते हैं एज अ Fridge और as a freezer, and that is the magical part of this refrigerator. ये 332 लीटर की ग्रॉस कैपेसिटी के साथ आने वाला Refrigerator है, जिसके अंदर आपको 302 लीटर की नेट कैपेसिटी देखने को मिलेगी, जिसमें आपको 184 लीटर का Fridge कंपार्टमेंट मिलता है, 82 लीटर का Freezer कंपार्टमेंट मिलता है और 66 लीटर का ये Max Flex compartment देखने को मिलेगा। मतलब अगर आपने Max Flex को प्रॉपरली यूटिलाइज करना हो तो या तो आप 250 लीटर का एज अ Fridge यूज कर सकते हैं इन दोनों कंपार्टमेंट्स को मिला के, या फिर आप 148 या फिर मान लीजिए 150 लीटर का एज अ Freezer यूज कर सकते हैं इस Refrigerator के अंदर। Now this is called flexibility and that is why I love this refrigerator. Bosch के इस Refrigerator के अंदर भी आपको convertible six in one modes देखने को मिलेंगे, लेकिन वो convertible मोड्स होंगे Max Flex और Fridge कंपार्टमेंट के, जिन्हें आप 6 डिग्रीज से लेके माइनस सिक्स डिग्रीज तक लेके जा सकते हैं। Now this is very very good. Needless to say कि Bosch के इस Refrigerator के अंदर आपको टफन ग्लास शेल्व्स देखने को मिलते हैं and they are of really really good quality. Toughened की बात करी ही है तो आपको ये भी बता दूं कि ये Refrigerator वे करता है 71 केजीज। नाउ इस Refrigerator की कैपेसिटी का कोई भी और दूसरे ब्रांड का Refrigerator अगर आप चेक करेंगे तो उसका वेट लगभग 10 केजीज या फिर उससे भी ज्यादा कम होगा। Now where is that weight going? It is going in the superb build quality. ये मेरे हिसाब से एक रॉक सॉलिड Refrigerator है जिसे आप खुद हिला नहीं सकते, लेकिन आप हिला पाएंगे एक्चुअली में, क्योंकि इसके नीचे व्हील्स लगाए गए हैं फॉर इजी मोबिलिटी। इसके Fridge कंपार्टमेंट के अंदर आपको मल्टी एयर फ्लो सिस्टम देखने को मिलेगा और Bosch का यह मानना है कि इस पर्टिकुलर सिस्टम से आपको 40% ज्यादा एयर सर्कुलेशन मिलेगी, यानी ठंडी हवा की सर्कुलेशन 40% से ज्यादा। अब ये मैं मेजर नहीं कर सकता कि 40% है कि नहीं, but all I can say कि यस, थोड़ी एयर सर्कुलेशन में फर्क है, मुझे दूसरे Refrigerator से थोड़ी ज्यादा ये लगी। इस Refrigerator के अंदर आपको 6 अलग-अलग तरीके के सेंसर्स लगे हुए मिलेंगे, लेकिन उनमें मुझे सबसे इंपॉर्टेंट सेंसर लगा एम्बिएंट सेंसर, क्योंकि वो रूम के अंदर, I mean kitchen के अंदर का टेम्परेचर को जज करके कंप्रेसर को एक सिग्नल पास ऑन करेगा, जिससे इसका वेरियो इन्वर्टर कंप्रेसर अपने काम करने की एफिशिएंसी को कम या ज्यादा करके Refrigerator के अंदर टेम्परेचर को मेंटेन रखेगा। इसका मतलब इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस कम, लेकिन अंदर कूलिंग में कोई कमी नहीं। Bosch के इस मॉडल के अंदर आपको वीटा फ्रेश टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है, जिसकी मदद करता है ये वाला मॉइस्चर कंट्रोल स्लाइडर। आप वेजिटेबल बॉक्स के अंदर अगर वेजिटेबल्स रखेंगे तो स्लाइडर को वेजिटेबल्स की तरफ ले जाएंगे, जिसमें होल्स के जरिए धीरे-धीरे मॉइस्चर अंदर जाता जाएगा और वेजिटेबल्स को बहुत लंबे टाइम तक फ्रेश रखेगा। यही वीटा फ्रेश टेक्नोलॉजी है। और अगर आपने उसके अंदर थोड़े फ्रूट्स भी रखे हैं तो आप स्लाइडर को फ्रूट्स की तरफ ले जाएंगे, जिसमें थोड़े से छोटे होल्स हैं जो थोड़ा कम मॉइस्चर अंदर भेजेंगे, जिससे वो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी दोनों फ्रेश रहेंगी up to ten days, and that is good. Door की शेल्फ्स में आपको ये मल्टीपर्पज बॉक्स भी देखने को मिलता है, जिसमें आप किसी भी तरीके का कॉस्मेटिक्स या कोई और जरूरी सामान रख सकते हैं। और मेरे हिसाब से फोर टू फाइव मेंबर्स के लिए जितने भी सामान की ज़रूरत होती है वो आप इस Refrigerator में रखेंगे तो आपको जगह की कमी कभी भी महसूस नहीं होगी इस Refrigerator मॉडल में। ये एक इन्वर्टर कॉम्पैटिबल मॉडल है और इसके अंदर आपको वोल्ट रेगुलेटर टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है। नाउ इसे आप स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन भी कह सकते हैं, जिसकी रेंज है 100 वोल्ट से लेके 300 volt. That is such a wide range and it is good. एक शानदार फीचर जो मुझे इस Refrigerator का लगा वो है डिटैचेबल वेजिटेबल बॉक्स। जनरली हम किसी भी मॉडल के Refrigerator के अंदर वेजिटेबल बॉक्स को देखेंगे तो उसे पूरा का पूरा आपको बाहर निकालना पड़ेगा, लेकिन ये एक डिफरेंट टाइप का वेजिटेबल बॉक्स है। इसे आप डिटैच कर सकते हैं और इसके एक पार्ट को बाहर निकाल सकते हैं। उसके बाद आप उसमें वेजिटेबल्स भर सकते हैं या फिर उसकी क्लीनिंग कर सकते हैं और उसे बहुत ईजिली आप वापस अंदर लगा सकते हैं। And it is very very convenient and good. मैंने आपको इन्वर्टर कॉम्पैटिबिलिटी के बारे में भी बताया था कि ये Refrigerator इन्वर्टर कॉम्पैटिबल है, लेकिन मान लीजिए आपके घर में लाइट थोड़ी लंबे टाइम के लिए चली गई और इन्वर्टर हो गया बंद, देन व्हाट? इसके अंदर कूल एक्सटेंड नाम का फीचर भी है, या आप उसे टेक्नोलॉजी भी कह सकते हैं, जिससे अप टू 18 आवर्स तक इस Refrigerator के अंदर कूलिंग को रिटेन करा जा सकता है। Now this has to be the best feature of this refrigerator. Bosch आपको देता है वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव और टेन इयर्स की warranty on the Vario inverter compressor जो आपको इस Refrigerator के अंदर लगा हुआ मिलता है। आप अगर इसे खरीदना चाहते हैं तो इस समय आपको देने पड़ेंगे अप्रोक्सीमेटली फोर्टी थाउजेंड रुपीज। मैंने इसे फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज का खरीदा था। ये प्राइस चेंज होते रहते हैं, इसलिए मैंने आपको इसका लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone refrigerator list में भी। आप उन्हें चेक करके इन्हें खरीद सकते हैं। And this is a very good refrigerator. I know what you are waiting for, I know आप प्रोज एंड कॉन्स की वेट कर रहे हैं और ये Refrigerator के प्रोज आपको बताता हूं that this is a rock solid refrigerator. मेरे लिए प्रो ये वाला इसलिए है क्योंकि 71 केजीज और दूसरे ब्रांड के ऐसे ही मॉडल यानी इतने ही कैपेसिटी के मॉडल्स अप्रॉक्सीमेटली 10 केजी कम। तो ये वेट कहां जा रहा है? ये वेट जा रहा है इसकी बिल्ड क्वालिटी में। आप इसे एक्चुअली में अगर व्हील्स को माइनस कर दें तो आप इसे हिला नहीं सकते हैं। It's a solid and it's a rock solid refrigerator जो मेरे लिए बहुत प्लस पॉइंट है। दूसरा और सबसे बड़ा प्रो जो मुझे इस Refrigerator का लगता है that has to be max flex compartment, क्योंकि ये इतनी ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मुझे देता है। अगर मैंने इसे Freezer बनाना है मैं Freezer बना लूंगा, Fridge बनाना है Fridge बना लूंगा, And now this is what I call convertible, क्योंकि ऐसा मुझे कोई एक दिन साल का नहीं मिलता जब मैं अपने Freezer को पूरी तरीके से Fridge में कन्वर्ट कर दूं और मुझे Freezer की ज़रूरत ही ना हो, because I may have vegetarian और नॉन वेजिटेरियन ईटिंग हैबिट्स, लेकिन Freezer की ज़रूरत मुझे हमेशा रहेगी। मैं वेजिटेरियन भी हूं तो मुझे आइसक्रीम तो खानी है, और यस मुझे सर्दियों में भी खानी है। And you know if you are a non vegetarian तो आपको फ्रोजन फूड रखना है या कोई और चीज़ रखनी है। And in fact my mother keeps vegetarian food also in the freezer in winters. तो ये सारी चीज़ों को अगर मैं इनकी फ्लेक्सिबिलिटी सोचूं तो Max Flex compartment मेरे लिए सबसे बड़ा प्रो बन जाता है। The third pro according to me is the cool extend feature. ये फीचर उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट या ज़रूरी है जिनके घरों में लाइट थोड़े लंबे टाइम के लिए जाती है, इन्हें लंबा पावर कट होता है। उस समय आपका इन्वर्टर का बैकअप काम नहीं आता, एंड ये Refrigerator कूलिंग को रिटेन करेगा for up to 18 hours and that is a beautiful thing. क्या ये Refrigerator में कोई कॉन नहीं है? बिल्कुल है यार। इस Refrigerator को यूज करते हुए दो कॉन्स जो मैंने ऑब्जर्व करे वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। आपको डोर शेल्फ्स बहुत ज्यादा नहीं मिलती। आप इसमें पानी की बोतलें पूरी रख सकते हैं, आप इसमें और ज़रूरी सामान भी रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं रख सकते, ये आपको देखना है। और अगर आप बहुत ज़्यादा सामान रखना चाहते हैं, जैसे मैं भी रखना चाहता था, तो वो मैंने Max Flex compartment में रखा और उसमें अपना टेम्परेचर इस कंपार्टमेंट का अलग से रेगुलेट किया। I found it better way of storing my things, लेकिन आपके लिए ये सही है या नहीं है वो आपको देखना है। मेरे लिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई and rather it was better and safer to store my things in the Max Flex compartment, क्योंकि space इतनी ज़्यादा है, 66 लीटर है, इसका टेम्परेचर मैं रेगुलेट कर सकता हूं। मुझे अगर थोड़ा कम टेम्परेचर पे रखना है दैट आई कैन डू, थोड़े ज़्यादा टेम्परेचर पे रखना है that also I can do. So this was a very very convenient thing, but as I said सबकी ज़रूरतें अलग-अलग होती हैं, इसलिए मेरा बताना आपको फ़र्ज़ है। The second thing that I noticed is कि इसकी जो पावर कंजम्पशन है इन अ ईयर वो है 312 यूनिट्स। अब ये अगर जैसे मैंने दूसरे रेफ्रिजरेटर्स के साथ इसका वेट कंपेयर किया, उसी तरह से अगर मैं इस Refrigerator की पावर कंजम्पशन को कंपेयर करूं then it is 50 units more approximately in a year. अब ये बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करते हैं, I know that एक साल में 50 यूनिट में इतना फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपको जो features मिल रहे हैं और आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिल रही है उसे ये सब प्रोवाइड करने के लिए आई थिंक 50 यूनिट से इतना फर्क नहीं पड़ेगा, but still you should know this.
ये Refrigerator अच्छा है, इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone refrigerator list के अंदर भी, इसे जरूर चेक करिए। फोर्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास आपको ये कॉस्ट करना चाहिए। अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं इस Refrigerator के बारे में, तो आप वो भी पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और बताइएगा ज़रूर मुझे कैसा लगा ये वाला video. And by the way, अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है, let's say twenty five thousand rupees का है, तो मेरा ये वाला वीडियो देखिए जो थोड़े दिन पहले ही मैंने रिलीज किया था रेफ्रिजरेटर्स का। ट्वेंटी थाउजेंड है तो ये वाला वीडियो देखिए, ये भी कुछ दिन पहले रिलीज किया था रेफ्रिजरेटर्स का। और मैं आपसे मिलता हूं अपने अगले ट्रू व्यू में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.